देखो, कुछ चीज़ें मैं पहले क्लियर कर दूं, ये मूवी फैमिली के साथ देखने वाली नहीं है। भले ही इसके पोस्टर में बच्चे दिखाए गए यानी फैमिली फोटो दिखाई गई हो, बट सच में ये मूवी फैमिली के साथ देखने वाली बिल्कुल भी नहीं है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ द चेंज अप मूवी के बारे में जो 2011 में आई थी। इसे डायरेक्ट किया डेविड डोबकिन ने। इसके अंदर कास्ट है Ryan Reynolds, Jason Bateman, Olivia Wilde, Leslie Mann और बाकी अन्य कलाकार। और कसम से Olivia Wilde इसके अंदर इतनी कमाल की लग रही है, ज़बरदस्त। अबे ठरक नहीं दिखानी कमीने। और जहाँ रयान भैया ना हो, यानी कि अपने डेडपुल, जहाँ ये इंसान ना हो वहाँ हंसी मजाक कैसे नहीं हो सकता है यार। काफ़ी टाइम से मैं रियल स्टोरी बेस्ड मूवी देख रहा था, फिर उसके बाद मैंने थ्रिलर एक्शन ये वाली मूवी देखी या सीरीज़ देखी। फिर मेरा मन किया यार क्यों ना थोड़ा सा माइंडसेट थोड़ा चेंज किया जाए, कुछ अलग मूवी देखी जाए। तो काफ़ी टाइम हो गया था कॉमेडी मूवी देखे, तो ये वाली मूवी मैंने देखी और कसम से जो ये मूवी का मेरा एक्सपीरियंस रहा, इस मूवी को मैंने शुरू से लेके आखिर तक फुली इंजॉय किया मैंने। और ये मूवी देखकर एक ही बात कहूँगा कि सच में यार दिल गार्डन गार्डन हो गया। अब कहानी की बात कर लेते हैं। डेविड और Mitch, दो इंसान, डेविड जिसे प्ले किया Jason Bateman ने और Mitch जिसे प्ले किया Ryan Reynolds ने, और ये दोनों बड़े ही अच्छे दोस्त हैं। और डेविड की जो है वो शादी हो चुकी है, उसके तीन बच्चे हैं और एक कामयाब लॉयर है। और इधर बात करें Mitch, एक अयास टाइप का इंसान, ठरकी, और जो अकेला है बिल्कुल लाइफ में, उसके पास कुछ काम नहीं है और अपनी लाइफ से तंग आ चुके हैं। खैर दोनों ही अपनी लाइफ से तंग आ चुके हैं। डेविड अपनी ऑफिस की लाइफ से, फिर बच्चों को संभालना, सुबह उसकी सेम रूटीन जो होती है कि अपने बच्चों के डायपर बदलना, अपने बच्चों के साथ स्कूल में जाना या अपने फिर काम को संभालना, ये इन सब चीज़ों में वो बहुत ज़्यादा वो परेशान हो चुके हैं। उधर Mitch भी जो है वो अपनी लाइफ को लेकर, क्योंकि उसके पास कोई काम नहीं है, वो भी अपनी लाइफ से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। तो एक रात को दोनों मिलते हैं शराब के नशे में, एक दूसरे की लाइफ उनको पसंद आती है कि Mitch कहता है डेविड तेरी लाइफ बहुत अच्छी है, डेविड कहता है Mitch तेरी लाइफ बहुत अच्छी है, और वो एक दूसरे की लाइफ को कहते हैं कि काश मैं तेरी लाइफ जी रहा होता। क्या उस रात को भगवान उनकी सुन लेता है और उनकी आत्मा को एक्सचेंज कर देता है। यानी कि डेविड की जो आत्मा है वो Mitch के शरीर में और Mitch की जो आत्मा है वो डेविड के शरीर में आ जाती है। अब इसके बाद जो इंटरेस्ट शुरू होता है आपका मूवी का, जो अब तक था बखूबी बहुत अच्छा था, और इसके बाद कसम से यार दोगुना इंटरेस्ट होने वाला है। अब Mitch जहां एक नंबर का अय्यास ठरकी किस्म का इंसान है, वो डेविड की बॉडी में जाता है और उसको वहाँ पर मिलती है उसकी वाइफ। अब वो उसकी वाइफ के साथ क्या करने वाला है क्या नहीं, इसके लिए आपको मूवी देखनी पड़ेगी। अरे यार मूवी जो है वो बच्चों के साथ देखने वाली नहीं है, फैमिली वाली नहीं है। कम से कम रिव्यू तो उस टाइप का रहने दो, क्योंकि मैं नहीं बताने वाला और मैं मैं नहीं बता सकता यार वो चीज़ें। और उधर Dave Mitch के शरीर में जाता है तो उसे पता चलता है कि वो Mitch जो है, पहले वाला Mitch, ओरिजिनल Mitch, वो सेमी पॉर्न मूवी के अंदर काम करता है।
अब वो किस टाइप की होती है वो भी आपको जानने के लिए ये मूवी देखनी पड़ेगी। I know ये मूवी काफ़ी ज़्यादा अडल्ट है, बट तभी तो कह रहा हूँ ना यार, अकेले में देखना, किसी और के साथ नहीं। हाँ, किसी और के साथ भी देख सकते हो, जो समझ रहे हो ना। आत्मा एक्सचेंज होने के बाद डेविड और Mitch, डेविड जो है वो Mitch के शरीर में है और Mitch जो है वो डेविड के शरीर में। तो इन दोनों को अपनी जो मतलब जैसे ही एक्सचेंज होते हैं, हाँ इनको कुछ फ़ायदे भी होते हैं। जैसे Mitch जो डेविड के शरीर में गए उसको अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होता है कि एक फैमिली भी होती है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है लाइफ में। उधर Mitch के शरीर में डेविड जो गया हुआ है उसको पता चलता है कि हर वक्त काम ही इंपॉर्टेंट नहीं होता, अपनी फैमिली को भी टाइम देना पड़ता है, रेस्ट भी ज़रूरी है, सोशल लाइफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये फ़ायदे भी होते हैं। हाँ इनको कुछ नुकसान भी होते हैं और नुकसान कसम से वो ज़बरदस्त है। और एक जो सीन जो इसके अंदर कमाल का जो मुझे लगा, जब जब Mitch के शरीर में जब डेविड गया हुआ है और उसको मूवी मूवी के लिए जब जाना होता है, उसको पता चलता है कि यार इस टाइप की मूवी करनी है यार, कमाल का यार जो परफॉर्मेंस यार इस मूवी की कहानी काफ़ी अच्छी है, मतलब अच्छी है बट उससे ज़्यादा अच्छी मुझे परफॉर्मेंस लगी। और उसी परफॉर्मेंस के बेस पे मैं ये कहूँगा कि मैंने ये मूवी, मेरा इस मूवी के अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट बन गया था। और जब वो वाला सीन आया था जिसके अंदर Mitch यानी डेविड जो उसके शरीर में, अब जब मूवी देखोगे तब समझ जाओगे, वो जब जो वो सेमी पॉर्न वीडियो के लिए जाता है और उस वक्त जो उसके एक्सप्रेशन होते हैं यार कमाल के थे, ज़बरदस्त ज़बरदस्त एक्सप्रेशन कहूँगा कि यार कमाल के नहीं, ज़बरदस्त एक्सप्रेशन थे उसके अंदर। और सच में मैं ये मूवी देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ और आप लोग भी जब ये मूवी देखोगे बहुत ज़्यादा एंजॉय करने वाले। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ये सब चीज़ें सुनकर ये डिसाइड कर पाओ कि मूवी अच्छी है या बुरी। कभी-कभी सोचता हूँ कि जो रिव्यू तुम देखते हो क्या उससे डिसाइड कर पाते हो कि मूवी या सीरीज़ अच्छी है या बुरी। खैर कमेंट करके मुझे बता देना अगर कुछ ऐसा आप तुम्हारे दिमाग में लगता है कि हाँ मुझे पता नहीं चल रहा कि मूवी अच्छी है या बुरी, क्योंकि रिव्यू कुछ समझ नहीं आ रहा। खैर वो कमेंट करोगे तभी बत, मुझे पता चलेगा। और ऑब्वियसली लास्ट में सब कुछ सही हो जाता है। उनको जब एहसास होता है कि वो एक दूसरे की लाइफ को कहते हैं कि तेरी लाइफ बहुत अच्छी है, वो उसको कहता है तेरी लाइफ बहुत अच्छी है। जब उनको एहसास होता है कि जो वो अपनी लाइफ जी रहे थे वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी, हम दूसरों को देखकर ये एहसास करते हैं कि यार उसकी लाइफ कितनी अच्छी है, जबकि हमें अपनी लाइफ का पता नहीं होता कि हम कितनी अच्छी लाइफ जी रहे हैं। हमारे पास अपनी फैमिली है, हम उनके साथ बैठकर बातें करते हैं, उनके साथ अपना टाइम स्पेंड करते हैं, एक क्वालिटी ऑफ टाइम जिसे हम कहते हैं वो हम उनके साथ व्यतीत करते हैं। हमें उस चीज़ का एहसास नहीं होता, बल्कि हम दूसरे की ऐशो आराम देखकर हम ये कामना करते हैं कि यार उस जैसी हमारी लाइफ होनी चाहिए थी। खैर हर कोई तो ये नहीं कर सकता ना कि तुम्हारे उसकी बॉडी में तुम्हारी आत्मा जाए फिर तुम्हें एहसास हो। शायद ये मूवी आप लोगों को थोड़ा बहुत ये सब एहसास कराने में शायद कामयाब हो पाए, तो ये मूवी जाकर ज़रूर देखो, बट अकेले में देखो। बस इतनी सी कहानी थी। और अब ये नहीं कि मैंने इतनी कहानी बता दी तो स्पॉइलर आ गया, यार एक कॉमेडी मूवी है। और जो मैंने बताया अब इसके अंदर जैसे उनकी आत्मा जब एक्सचेंज होती है, इसके बाद जो मज़ा स्टार्ट होता है, कसम से कमाल का मज़ा आने वाला है। इस मज़े वर्ड को थोड़ा सा गौर से लेना कि बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। खैर मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा 7.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर किसी ने देख रखे है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि तुम लोगों को सबसे ज़्यादा एकदम तड़क भड़क सा सीन कौन सा लगा। खैर मुझे तो बहुत ज़्यादा, अब क्या बताऊँ यार, मैं नहीं बता सकता यार, फैमिली फैमिली यार, मुझे मुझे ध्यान रखना है कि ये रिव्यू है कोई फैमिली वाला भी देख रहा है। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद। ओए टीटू चल फिर देखते हैं ये मूवी। वो लड़की Mitch के ऊपर चढ़ती है, I mean Dave के ऊपर, अब जिसके ऊपर भी चढ़ती है वो वाला लगा यार।